नमस्कार दोस्तों, मैं अमित एक बार फिर से आपका welcome करता हूं आपके अपने YouTube channel study dimag se में। दोस्तों इस सेशन में हम लोग साइंस के एक खास टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। साइंस के कुछ टॉपिक, कुछ वीडियो आपको आपने पहले मेरी देखी होंगी इस चैनल पे। उसमें मैंने आपको force and law of motions के बारे में दोस्तों गाइड किया था। उसमें हमने अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग पैटर्न पर पढ़ा था, अलग-अलग तरीके से उनको समझने की कोशिश की, की थी। हमने जाना था कि बल क्या है और उसके एप्लीकेशंस क्या हैं, न्यूटन के बल के नियम क्या हैं। और अब इन सारी चीज़ों को हम एक और तरीके से एक और फिनोमिनन को देखेंगे। मैंने बताया कि न्यूटनियन Physics या स्टैंडर्ड Physics जो थी दोस्तों, वो सारी की सारी न्यूटन या न्यूटन की की गई डिस्कवरीज के इर्द गिर्द ही घूमती थी। मींस इसमें हम अगर बल के फिनोमिनन को ठीक से समझ गए तो हम इससे रिलेटेड मैक्सिमम क्वेरीज को सॉल्व कर पाएंगे। तो दोस्तों इस सेशन में मैं आपको गुरुत्वाकर्षण या ग्रेविटेशन में कराने वाला हूं कि ग्रेविटेशन क्या होता है। आपने सबने ये सुना होगा कि धरती सारी चीजों को अपनी तरफ खींच लेती है, या हम ये कहें कि दुनिया की सबसे बड़ी चुंबक होती है धरती, है कि नहीं दोस्तों? मीन्स कोई भी चीज नीचे गिरी उसको धरती ने अपनी ओर खींच लिया, और धरती ने अगर सबको अपनी ओर खींच लिया तो एक तरह का चुंबक, तो एक तरह का मैग्नेटिज्म ये शो करती है। लेकिन ये किस वजह से करती है, ये क्यों करती है, इन सारे सवालों का जवाब लेने के लिए आप इस सेशन को शुरू से लेकर आखिर तक देखें। आपको मुझे उम्मीद है हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि ये टॉपिक से आपके SSC, आपके RAILWAY, NTPC और RRB के और अलग एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस दोस्तों बनने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों गुरुत्वाकर्षण या ग्रेविटेशन समझते हैं। गुरुत्वाकर्षण या ग्रेविटेशन क्या होता है। अगर मैं गुरुत्वाकर्षण या ग्रेविटेशन की बात करूं तो एक प्रॉपर्टी है, ये एक ऐसी प्रॉपर्टी है कि जिसकी वजह से अर्थ पर, धरती पर मौजूद दो बॉडीज, दो पिंड एक दूसरे के ऊपर कोई ना कोई फोर्स एग्जर्ट करते हैं। मीन्स मान के चलो कि एक जिस मार्कर से मैं आपको यहां पर ये लिख रहा हूं, अगर मैं इसे ड्रॉप करूं तो ये नीचे गिरेगा, और नीचे गिरेगा तो किस फोर्स की वजह से, मतलब कोई ऐसा फोर्स होगा जो इन दोनों के बीच में एक्ट कर रहा होगा। तो ये जो फोर्स जो दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में एप्लीकेट होता है दोस्तों, वही होता है गुरुत्वाकर्षण बल। मतलब गुरुत्वाकर्षण बल क्या हुआ कि पृथ्वी पर मौजूद कहीं पर भी दो ऑब्जेक्ट, दो पिंड हो, उन दोनों के बीच में आरोपित होने वाला जो बल होता है दोस्तों, वो क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल। अच्छा दोस्तों, अगर हम गुरुत्वाकर्षण बल की बात करें तो गुरुत्वाकर्षण बल की कुछ प्रॉपर्टीज को हम पहले स्टडी करते हैं, उसके थ्रू हम इसको थोड़ा सा बेहतर जान पाएंगे। जैसे अगर मैं गुरुत्वाकर्षण की बात करूं तो गुरुत्वाकर्षण वो गुण हो गया, वो प्रॉपर्टी हो गई जिसकी वजह से सारे ऑब्जेक्ट एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, और एक दूसरे के आकर्षण में जो बल अप्लाई, जो बल एप्लीकेट होता है दोस्तों, उस बल को मैं क्या कहता हूं, उस बल को मैं कहता हूं गुरुत्वाकर्षण बल। अब अगर मैं ये कहूं कि गुरुत्वाकर्षण बल की विशेषताएं क्या होती हैं, the properties of properties of gravitational force क्या होती हैं। तो आप पाएंगे दोस्तों कि सबसे पहली बात तो मैंने जब फोर्स मैंने आपसे डिस्कस किया था तो मैंने बताया था कि नेचर में प्रेजेंट सबसे वीकेस्ट फोर्स होता है ग्रेविटेशनल फोर्स, मतलब प्रकृति में मौजूद सबसे दुर्बल बल होता है, प्रकृति में उपस्थित सबसे कमजोर बल। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आएगी। कमजोर बल क्यों दोस्तों? क्योंकि इस बल के अगेंस्ट काम करना सबसे आसान होता है। मींस, अ, मान के चलो कि आपको, अ, कोई मार्कर, कोई बुक या कोई भी ऑब्जेक्ट आपका धरती पर गिर गया है, आप उसे आसानी से पिक कर लेते हैं, उसे उठाने के लिए हमें जेसीबी या किसी बहुत भारी उसकी जरूरत नहीं पड़ती, ये कुछ खास एफर्ट्स की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन, अ, इसीलिए इसको हमने क्या कहा कि it is the weakest force present in nature. दूसरी और सबसे जरूरी बात कि ये हमेशा आकर्षक प्र-, प्रकृति का होता है, मतलब ये हमेशा अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी शो करता है। ऐसा नहीं है कि गुरुत्वाकर्षण बल किसी भी अवस्था में किसी वस्तु को रिपेल करेगा, किसी भी वस्तु को प्रतिकर्षित करेगा। मींस जहां पर भी गुरुत्वाकर्षण बल होगा वहां दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच केवल आकर्षण बल ही लगेगा। ठीक है, तो मतलब दूसरी प्रॉपर्टी होगी कि यह सदैव या हमेशा आकर्षक प्रकृति का होता है। Means it always attracts the object, it's always has the nature of attraction. मुझे उम्मीद है दोस्तों ये बात भी आपको समझ में आई होगी। अगर मैं ये कहूं कि ये बड़े-बड़े पिंडों के बीच में लगता है, मतलब गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है दोस्तों, बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट समझ रहे हैं आप, बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट से मेरा मतलब है कि मान के चलो अगर आप ये देखेंगे ना कि एक इलेक्ट्रॉन या दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो बल है वो क्या है, उसको मैं गुरुत्वाकर्षण बल नहीं कह सकता। ठीक है, क्यों नहीं कह सकता? क्योंकि ये बहुत बड़े साइज के, जैसे अगर मैं ये कहूं कि जितने बड़े ऑब्जेक्ट्स होंगे उतना ही ज्यादा ये होगा, मींस जितना छोटा ऑब्जेक्ट होगा ये उतना ही कम होगा। मींस मैं कह सकता हूं कि जित-, इसकी एप्लीकेशन अगर आपको फाइंड करनी है या आपको ये पता करना है कि गुरुत्वाकर्षण बल कहां लग रहा है, तो गुरुत्वाकर्षण बल को पता करने के लिए आपके पास दो फैक्टर्स का होना जरूरी है। पहला कि ऑब्जेक्ट बहुत बड़े हों, अगर बहुत ज्यादा छोटे ऑब्जेक्ट्स हो जाएंगे तो उन दोनों के बीच में वो फोर्स नहीं लगेगा। और दूसरा दोस्तों दूरी, कि कितनी दूरी है पर हैं वो दोनों ऑब्जेक्ट जिन पर वो लग रहे हैं। न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम के थ्रू हम इस बात को समझेंगे, लेकिन सबसे पहले आप इसकी प्रॉपर्टीज को समझते रहिए। अगर मैं आपसे ये कहूं कि यह स्थिर विद्युत बल इसे कहते हैं हम दोस्तों इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। यह विद्युत बल का, स्थिर विद्युत बल, मैं अभी बताता हूं आपको स्थिर विद्युत बल क्या होता है, का 10 की पावर 36 गुना, ठीक है, और नाभिकीय बल का 10 की पावर 38 गुना होता है। इसको दोस्तों मैं आपको जब हम क्वांटम Physics की ओर चलेंगे तब मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। मींस ये वो बल होता है जो दोस्तों बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स के बीच में एप्लीकेट होता है। मींस वो पार्टिकल्स जिनको हम अपनी नेक्ड आई से, हम अपनी नंगी आंखों से नहीं देख पाते, उनके बीच में ये बल लगता है। तो इसकी स्टडी हम इसके थ्रू नहीं करते, इसकी स्थिति को, इसकी स्टडी को हम करेंगे दोस्तों जब हमारी क्वांटम Physics का हम जब सेशन शुरू करेंगे, हम तब उसमें इसे पढ़ेंगे। अच्छा, एक बात और दोस्तों जो इंपॉर्टेंट बात है जो आप इसमें याद रख सकते हैं या आपको ध्यान रखनी चाहिए, वो ये कि ये माध्यम की प्रकृति पर निर्भर नहीं करेगा। मींस ये जो बल होगा ये मीडियम पर डिपेंड नहीं करेगा। मींस मैं ये कह सकता हूं कि अगर सपोज करो कि जिस स्टूडियो में हम ये सब कर रहे हैं इसमें अगर धुआं भरा हुआ होता, अब इसमें एयर प्रेजेंट है, मैंने इस मार्कर को ड्रॉप किया, तो क्या इस मार्कर के नीचे गिरने में वो एयर कोई इस पर अवरोध, कोई किसी भी तरह की रुकावट डाल रही है? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं। अगर मैं यहां धुआं भर दूं तो भी दोस्तों ऐसा नहीं होगा कि हाँ ये मार्कर नीचे आने में कुछ ज्यादा इस पर, इसके फोर्स पर कोई इफेक्ट पड़ेगा। तो मींस मीडियम में क्या है, जिस मीडियम में हम आ, किसी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच का फोर्स कैलकुलेट कर रहे हैं वो मीडियम क्या है, इस बात पर यह बल डिपेंड ही नहीं करेगा। ये डिपेंड किस पर नहीं करता दोस्तों, ये माध्यम की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता। Means it does not depend on the nature of the medium. Means अगर नेचर ऑफ द मीडियम पर ये डिपेंड नहीं करेगा तो आप ये समझ पाएंगे कि इसको हम अलग-अलग तरह के नेचर में भी कैलकुलेट करेंगे तो ये बल उतना ही रहेगा। मींस अगर मान के चलो कमरे में एयर प्रेजेंट है और ये 18 न्यूटन का फोर्स लग रहा है दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में, तो इसका अगर थोड़ा मीडियम हम चेंज भी कर देते हैं तो भी दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में 18 न्यूटन का ही फोर्स लगेगा। चलो इस बात को और थोड़ा सा वेरीफाई, थोड़ा सा और अच्छे से समझने के लिए मैं आपको एक नियम बताता हूं। अपनी किताब प्रिंसिपिया में न्यूटन ने इसका जिक्र किया है, क्योंकि बल के सारे फिनोमिनन्स की ही स्टडी सबसे पहले न्यूटन ने की थी, तो ग्रेविटेशनल फोर्स को आसान स्टडी करने के लिए उसने हमें एक लॉ दिया, एक रूल दिया, और उस रूल को हम दोस्तों क्या कहते हैं, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का न्यूटन का नियम या न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम, universal law of gravitation by Newton. Means आप ये हेडिंग डालिए और ध्यान से समझिएगा दोस्तों, न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम। जितना ये आपको पढ़ने में कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, समझने में ये उतना ही आसान है। या Newton's law of universal gravitation, हम इसे ऐसे लिख लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो आप इसे लिखें Newton's law of universal gravitation. अब सबसे बड़ी बात यह थी कि उसने ये तो बता दिया कि दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो किसी भी डिस्टेंस पर, मान के चलो दो मीटर, तीन मीटर, तीन सौ मीटर या किसी भी डिस्टेंस पर दो बड़े ऑब्जेक्ट मौजूद हैं तो उनके बीच में फोर्स लगेगा। ये बात बताई हमें न्यूटन ने। वो जो सेब वाली किस्सा आपने अपनी किताबों में पढ़ा होगा, उससे उसके दिमाग में ये थ्योरी ओरिजिनेटेड होनी शुरू हुई थी। लेकिन सवाल ये था कि ये बल कितना लगेगा, इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, मतलब ये कितना एप्लीकेट होगा दो ऑब्जेक्टों के बीच में। तो इस बात का पता लगाने के लिए उसने एक रूल दिया और उस रूल को दोस्तों क्या कहा उसने, न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम। मींस दो ऑब्जेक्ट अगर एक दूसरे से कुछ दूरी पर हैं तो उनके बीच के बल को कैलकुलेट किया जाता है। किसकी हेल्प से? न्यूटन के सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण के नियम से। मींस अगर आपसे पूछा जाए कि न्यूटन का सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम किस लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो आप कहेंगे कि यह प्रयोग में लाया जाता है दो पिंडों के बीच में लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल की गणना करने के लिए, to calculate the gravitational force appointing between two objects. Okay दोस्तों, तो पहले उसको चलते हैं, उसने क्या बताया, कुछ एक्सपेरिमेंट के थ्रू उसने कुछ कंक्लूजन्स निकाले। उन कंक्लूजन्स को मैं आपको बताता हूं, तब आप इस नियम को अच्छे से समझ पाएंगे। उसने पहले यह बताया था, ये तो हमें अब तक क्लियर हो चुका है कि सपोज करो ये दो ऑब्जेक्ट हैं, इसके भीतर कोई वस्तु है, इसके भीतर जो इसका जो द्रव्यमान है दोस्तों वो m1 है और इसका जो द्रव्यमान है दोस्तों वो m2 है। और मैंने आपको बल के कॉन्सेप्ट में ही मैंने ये बताया था कि बल केवल वही वस्तु लगा सकती है जिसमें कुछ ना कुछ द्रव्यमान होगा। मींस बल लगाने के लिए द्रव्यमान का होना जरूरी है। तो दोस्तों ये भी तय हुआ कि इसमें भी द्रव्यमान होना चाहिए, इसमें भी द्रव्यमान होना चाहिए, और ये एक दूसरे से कुछ दूरी पर मौजूद है, जिस दूरी को उसने आर कहा या आर मीटर कहा। ठीक है, अब इन दोनों के बीच में फोर्स की कैलकुलेशन किन दो बातों पर डिपेंड करती है? पहली और जरूरी बात कि इन दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा, इसके और इसके बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स अपॉइंट होगा, वो जितना इन दोनों का मास होगा उसके मल्टीप्लिकेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। मींस इन दोनों के गुणनफल के समानुपाती होगा। समानुपाती होने का मतलब क्या है दोस्तों?
समानुपाती होने का सिंपल मतलब यह है कि अगर मान के चलो ये पांच किलो का है ये ऑब्जेक्ट और ये आठ किलो का है, अगर इन दोनों में से कोई सा भी एक बढ़ता है, मींस ये सात होता है, ये पंद्रह होता है, अगर इन दोनों ऑब्जेक्ट्स में से किसी का एक का भी मास बढ़ता है तो इन दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स दोस्तों अपने आप बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने का सीधा मतलब ये होता है कि जब दो चीजें एक दूसरे पर डिपेंड कर रही हों, जब दो चीजें एक दूसरे पर डिपेंड कर रही हों तो एक के बढ़ने से दोस्तों दूसरी भी बढ़ती है, एक के घटने से दूसरी भी घटती है। तो इसका मतलब अगर ये बढ़ा तो ये भी बढ़ेगा, पूरा दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? कहिए बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? हाँ, दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स दोस्तों बढ़ेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। पहली बात क्लियर हुई। उसने फिर ये और नोटिस किया कि यार इस दूरी का क्या असर पड़ रहा है, इन दोनों के बीच में जो ये दूरी आर है, इन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में जो दूरी आर है, आर मीटर है, इस दूरी का क्या असर पड़ रहा है। तो उसने पता लगाया कुछ एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू कि इन दोनों के बीच में लगने वाला जो बल है इसकी दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। What does simply mean by it? It simply state that कि जैसे जैसे हम डिस्टेंस बढ़ाएंगे वैसे वैसे फोर्स कम होता चला जाएगा। इस रिलेशन को हम क्या कहते हैं दोस्तों? इनवर्सली प्रोपोर्शनल या व्युत्क्रमानुपाती। मैं आपको एक ये चीजें थोड़ी सी और एक ढंग से क्लियर करने की हम कोशिश करते हैं। दुनिया में अगर दो चीजें एक दूसरे पर डिपेंड हैं किसी भी तरह, तो बस दो ही तरीके से डिपेंड हो सकती हैं। पहली कि एक के बढ़ने से दूसरी बढ़े या एक के घटने से दूसरी घटे। तो दोस्तों ये सीधा सीधा रिलेशन है, एक बढ़ रही है तो दूसरी बढ़ रही है, एक घट रही है तो दूसरी घट रही है। मींस अगर आप मान के चलो कि अगर आपकी इनकम बढ़ जाती है तो आपका खर्च ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, ठीक है, और अगर आपकी इनकम कम हो जाती है तो आप उसी हिसाब से खर्च करते हैं। तो ये रिलेशन क्या हो गया दोस्तों? ये रिलेशन हो गया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने का। और अगर मैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल होने की बात करूं तो अगर एक चीज बढ़े और दूसरी घट जाए तो ये होता है इनवर्स प्रोपोर्शनल। मींस अगर दोनों के बीच की दूरी बढ़ी तो इन दोनों के बीच में लगने वाला बल कम हो जाएगा, और अगर दोनों के बीच की दूरी घटी तो दोनों के बीच में लगने वाला बल बढ़ जाएगा। जी बहुत अच्छा, मुझे उम्मीद है कि आप इन सारी चीजों को अच्छे से सीख रहे होंगे। अब इन न्यूटन ने क्या काम किया कि इन दोनों इक्वेशंस को मिलाकर, इन दोनों इक्वेशंस को मिलाया उसने और इन दोनों इक्वेशंस को कंबाइन करके लिखा दोस्तों, F is directly proportional to m1 m2, और भाई ये अपॉन में था तो अपॉन में आर स्क्वायर। मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ रही होगी। अच्छा, फिर क्या किया दोस्तों उन्होंने, यहां पर ये जो मुसीबत है जिसको हम क्या कह रहे हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, भाई एक के बढ़ने से दूसरी बढ़ रही है, एक के घटने से दूसरी घट रही है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि भाई इसका मतलब ये कतई नहीं है कि F इसके मल्टीप्लीकेशन के बराबर है या इस फॉर्मूले के बराबर है। अगर दोनों के बीच में दोस्तों ये व्युत्क्रमानुपाती या अनुक्रमानुपाती का निशान लगा है तो मैं क्या करूंगा कि मैं इसे हटाकर यहां पर एक ऐसी वैल्यू लगाऊंगा कि जिसकी वजह से ये दोनों वैल्यू मतलब F और ये पूरा फंक्शन आपका बराबर हो जाए। और जब मैं इसे हटा के वो यहां लगाऊंगा तो दोस्तों उसे मैं क्या कहूंगा, उसे मैं कहूंगा यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, या मैं क्या कहूंगा नियतांक। मींस इसको अगर मैं समानुपाती के चिन्ह को हटाता हूं तो मुझे एक ऐसी निश्चित वैल्यू की, एक ऐसी डेफिनेट वैल्यू की जरूरत पड़ेगी जो जिसकी गुणा मैं इस पूरे फंक्शन में कर दूं तो दोनों की वैल्यू दोस्तों f की और इसकी वैल्यू बराबर हो जाए। तो न्यूटन ने क्या किया कि कुछ एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू एक कांस्टेंट निकाला, इस कांस्टेंट को उसने g कहा, m1 m2 अपॉन में r स्क्वायर कर दिया, और ये ही बना दोस्तों न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम। जहां g क्या है दोस्तों, g है गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियतांक, गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियतांक, यूनि-, ग्रेविटेशनल यूनिवर्सल कांस्टेंट। अगर इसकी बात करूं दोस्तों मैं, तो इसके बारे में हमें दो तीन चीजें पढ़ने की जरूरत है कि अगर ये कांस्टेंट है तो इसकी एक कांस्टेंट वैल्यू होती है दोस्तों, और उस कांस्टेंट वैल्यू को मैं क्या कहता हूं, मींस इसकी वैल्यू हमेशा फिक्स रहेगी। अगर नियतांक है तो इसकी वैल्यू हमेशा फिक्स रहेगी, गुणा 10 की पावर माइनस ग्यारह। अगर इसकी यूनिट की बात करूं तो दोस्तों ये होगी newton metre square per KG square, ये इसकी यूनिट होगी। तो ये बात भी दोस्तों आपको समझ में आ रही है। अगर कि, किसी उसमें कोई प्रॉब्लम है तो इसकी जो यूनिट है एक बार मैं ऐसे लिख देता हूं पर केजी स्क्वायर। कुछ और चीजें हैं दोस्तों जो हमें इसके बारे में सीखनी है। जैसे मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि इस, अगर ये लेक्चर आपको समझ में आया है और आपने मेरे प्रीवियस लेक्चर्स भी देखे हैं तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप मुझे इसकी विमा या डायमेंशन निकाल के दिखाएंगे इस जी की, ठीक है, इस जी की डायमेंशन निकाल के दिखाएंगे जो कि आप इस फॉर्मूले की हेल्प से निकाल सकते हैं। अगली क्लास के लिए दोस्तों मैं आपके लिए ये काम छोड़ता हूं, ठीक है। अगली क्लास में मैं उम्मीद करूंगा कि आप मुझे इसकी डायमेंशन निकाल के देख रखेंगे। हम अपनी अगली क्लास को बिल्कुल यहीं से शुरू करेंगे, ठीक है। इन सारी चीजों को जिनको आपने पढ़ा एक बार देखिए, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। आप आपके किसी भी टॉपिक साइंस से रिलेटेड किसी भी तरह की क्वेरी का अगर आपको कहीं आंसर नहीं मिल रहा है तो आप हमारे चैनल पर आइए, हम आपकी हर समस्या का समाधान दोस्तों यहां पर करेंगे। अच्छा दोस्तों, इस, अ, उसके साथ आप हमसे जुड़े रहिए, अपने उत्साह से और पूरी मेहनत से पढ़ाई कीजिए। अगली वीडियो में हम मिलते हैं आपको, इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा और आगे लेके चलेंगे। तब तक पढ़ते रहिए, देखते रहिए और करते रहिए study dimag se।